मॉडलिंग कर रहे हैं।
Hello friends, welcome to my channel home science. Friends देखिए, आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा gents sweater का पैटर्न लेकर के आई हूँ। देखिए यहाँ पर हम आपको बताएँगे कि ये gents sweater जो हमने बनाया है इसमें कितने फंदे हमने बॉर्डर पे रखे हैं और कितने फंदे हमने मुड्ढे पर रखे हैं, कितने फंदे हमने घटाए हैं और किस नंबर की सिलाई पे बनाया है, कितने नंबर की सिलाई पर, सारा कुछ मैं बताऊँगी एक ही video में। तो फ्रेंड्स एंड तक आप देखिए, शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, इसका जो साइज है एल साइज का स्वेटर है ये। जो व्यक्ति एल साइज की शर्ट पहनेगा उसको ये अच्छे से आ जाएगा। एल साइज का स्वेटर है। और देखिए इसकी जो बूल है थोड़ी सी पतली थी, मैं आपको दिखाती हूँ पास से। देखिए ये बूल हमने ली थी, बहुत अधिक मोटी नहीं है, बहुत पतली सी बूल है। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बताते हैं कि यहाँ पर हमने सिक्सटी फंदे डाले थे। नौ नंबर की सिलाई पर साठ फंदे डालने के बाद में उनको डबल किया तो 120 फंदे हो गए। और उसके बाद में जो बॉर्डर बनाया है ग्यारह नंबर की सिलाई से 120 फंदे डालने के बाद ग्यारह नंबर की सिलाई से बॉर्डर बनाया है। और देखिए जो इसका पीछे वाला भाग है वो आप अपनी जितनी लंबाई का आपको स्वेटर बनाना है उस हिसाब से इसके मुड्ढे घटाएं। और जो मुड्ढे हमने घटाए हैं तीन दो एक करके हमने यहाँ पर ये मुड्ढे घटाए हुए हैं। देखिए तीन फंदे घटाए, फिर उसके बाद में दो एक। और देखिए आगे के भाग में हमने क्या किया है कि मुड्ढे घटाने से पहले, शोल्डर ये घटाने से पहले हमने आठ सिलाई पहले यहाँ पर ये बी गला है यहाँ से घटाए हैं फंदे। और देखिए इसमें क्योंकि डिजाइन डाला है, डिजाइन के अनुसार हमने यहाँ पर 120 फंदे थे हमारे, तो उसमें से हमने एक फंदा कम कर दिया, 119 फंदे डिजाइन के अनुसार डाले हैं। बॉर्डर में 120 फंदे, एक फंदा कम कर दिया, 119 फंदे बनाने के बाद में डिजाइन बनाया। इस डिजाइन का video मैं पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ, उसका लिंक मैं दे दूंगी आपको। और देखिए आठ सिलाइयाँ बनाने के बाद में उसके बाद में हमने यहाँ पर पहले हमने ये गला घटाया है आठ सिलाई पहले। आठ सिलाई बनाने के बाद में उसके बाद में आगे के जो भाग है सामने वाला, उसके बाद हमने इसके मुड्ढे घटाए हैं और मुड्ढे उसी हिसाब से घटाए तीन दो एक करके।
और देखिए फ्रेंड्स, जो हमने फंदे यहाँ से लगातार घटाए हैं और जब हमारे फंदे, क्योंकि हमने यहाँ पर ये मुड्डों पर, ये जो मुड्डे घटाने के बाद में ना, यहाँ पर हमें शोल्डर पे रखे रखने हैं फंदे, थर्टी फाइव फंदे, पैंतीस फंदे हमने रखे हैं यहाँ पर, पैंतीस फंदे यहाँ पर रखे, पैंतीस फंदे हमने इस मुड्डे पर रखे हुए हैं और जो बाकी के फंदे थे गले पर घटा दिए। इसी हिसाब से हमने जो पीछे वाला भाग था ना, उस पर भी हमने यहाँ पर पैंतीस फंदे रखे हुए थे और इस वाले भाग पर भी हमने पैंतीस फंदे रखे हुए थे। बाकी के जो फंदे थे हमने गले में घटा दिए। अब देखिए फ्रेंड्स, दोनों साइड के जब हमने स्वेटर का जो भाग बना लिया, उसके बाद में यहाँ पर शोल्डर पर ना हमने सुई से इसको उतारा। जिस तरह से हम गले की सिलाई करते हैं, सुई से फंदे उतारते हैं, उसी तरह से हमने यहाँ पर ये मुड्डों की सिलाई की है। और उसके बाद में हमने यहाँ पर जो फंदे उठाए हैं, चार सिलाई से गला बनाया है हमने। तो देखिए पीछे का जो भाग था ना ये वाला, तो यहाँ पर हमने सेवेंटी फाइव फंदे, पचहत्तर फंदे हमने पीछे वाले भाग से उठाए हैं और इस साइड में हमने फंदे उठाए हैं एट्टी फाइव। एट्टी फाइव फंदे इधर से उठाए, पचासी फंदे इस साइड से, पचासी फंदे इस साइड से उठाए हैं और पीछे की तरफ़ से पचहत्तर फंदे उठाए हैं। तो उस हिसाब से आप देख लीजिए। और और जो हमने यहाँ पर ये जो बी से बनाया हुआ है ना, तो हमने पहली सिलाई से लेकर के बारह सिलाई तक, बारह सिलाइयाँ बनाई हैं, जिस पर हमने ये फंदे लगातार घटाए। उसके बाद में जो चार सिलाइयाँ बनाते हैं ना उतारने वाली, तो उस पर भी हमने देखिए फंदे यहाँ पर घटाए। देखिए पास से देखिए कितना सुंदर गला बनकर के आया है। तो उस हिसाब से सारी अगर सिलाइयाँ मिलाएँ तो फिर बारह और चार सोलह सिलाइयों का ये जो गले का बॉर्डर है ये बना हुआ है। देखिए इस तरह से बनकर क्या है, बहुत ही सुंदर इसकी फिटिंग है। अब देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ कि यहाँ पर हमने मुड्डे पर कितने फंदे उठाए हैं। तो देखिए आगे सामने की तरफ़ से भी पचहत्तर फंदे, सेवेंटी फाइव फंदे लिए हैं और सेवेंटी फाइव इधर पीछे के भी शोल्डर पर हमने फंदे उठाए, तो टोटल मिलाकर के 150 फंदे लिए हैं। डेढ़ सौ फंदे हमारे यहाँ पर हो गए हैं, 150 फंदे मुड्डों पर। तो इस तरह से हमने इसको बनाया है। अब देखिए फ्रेंड्स, हमने जो इसकी बूल ली है लोकल मार्केट से ही अपने यहाँ से ली है बूल, थोड़ी सी है तो पतली और इसमें बूल लगी है 425 ग्राम ऊन लग गई है इसमें, तो आप साढ़े चार सौ ग्राम ऊन ले सकती हैं। और देखिए फ्रेंड्स, ऊन मोटी पतली के हिसाब से साइज़ के अनुसार ही कम या ज़्यादा लग सकती है। और देखिए मैंने आपको शुरुआत में बताया क्योंकि इसका साइज़ जो है एल साइज़ का स्वेटर है, जो व्यक्ति एल साइज़ की शर्ट पहनेगा उसको ये अच्छे से आएगा। और अगर आपको ये डिज़ाइन डालना है तो इसका भी जो लिंक है मैं आपको शेयर कर दूंगी। और अगर आपको कंप्लीट ये स्वेटर किस तरह से बनाना है उसका video मैं पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ, तो उसका भी लिंक आपको मिल जाएगा।
तो फ्रेंड्स, video अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ video को लाइक करें, शेयर करें। चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया तो Subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि मेरी जो भी नई आने वाली video है उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और देखिए, एक बार और मैं बताना भूल गई कि इसका जो बॉर्डर हमने है ना ग्यारह नंबर की सिलाई से बनाया है। और देखिए, क्योंकि ये डिज़ाइन इस तरह से कुछ इसमें जाली सी बन रही थी तो इसको हमने दस नंबर की सिलाई से बनाया है। और जो पीछे का भाग है, सादा भाग है, तो इसको हमने बनाया है नौ नंबर की सिलाई से। आप उसी हिसाब से बनाएं। मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए।